तो आज हम बात करेंगे ऋतुचर्या अध्याय की, ठीक है? जो ऋतुओं के अनुसार आहार विहार के सेवन से जो भी अपन प्रक्रम होता है, प्रक्रिया होती है विधिवत, उसको हम ऋतुचर्या कहते हैं। अब ऋतुएँ जो होती है अपने भारत देश में सारी देखने को मिलती है, ठीक है? तो सबसे पहले लिखा है उन्होंने छः प्रकार की ऋतु होती है, ठीक है? सबसे पहले होती है शिशिर, जिसमें अपन अगर हिंदी महीने के हिसाब से देखें तो माघ और फागुन होता है, जो भी चल रही है। वसंत होती है चैत्र और वैशाख, ग्रीष्म जो होती है ज्येष्ठ और आषाढ़, वर्षा ऋतु जो होती है वो सावन और भाद्रपद, शरद ऋतु जो होती है वो आश्विन और कार्तिक होती है, और हेमंत ऋतु जो होता है अगहन और पौष होता है। ये ऋतुओं के सारे के नाम या तुम्हें सबको याद होने बहुत ज़रूरी है ना, तुम्हारे फाइनल ईयर तक के काम आएँगे। इसके बाद अपन देखें एक चार्ट, फ्लो चार्ट बना रखा है समझ समझाने खातिर कि भाई क्या चीज़ देख अच्छे समझ लो। जो देखो सबसे पहले मैंने लिखा है क्रम संख्या, ऋतुएँ, जो भारतीय महीना जो चल रहा है अंग्रेजी महीना भी लिखा है, राशि क्या होती है, क्या काम करेगी, सूर्य का जो बल होगा प्रबल होगा या दुर्बल होगा वो बता रखा है। इसमें से तुम्हें क्या पढ़ना है ये बता दूँगा, मैं बोल दूँगा वो वो नोट कर लेना है ना। सबसे पहले ऋतु का नाम, शिशिर ऋतु होनी है, महीना भारतीय महीना माघ फागुन, जनवरी मार्च और फरवरी मार्च तक है ना। इसके बाद तुम्हें याद करना है सीधा ही रस वाला, तिक्त रस इंपॉर्टेंट होता है। और बल कौन सा होता है प्राणियों का, श्रेष्ठ बल होता है। वसंत ऋतु की बात कर ले तो चैत्र वैशाख और इसमें मार्च अप्रैल और अप्रैल मई, और इसमें मध्यम बल होता है, कसाय इसका रस होता है। और इसमें अब तीनों तीन चीज़ें होती है कि शिशिर, वसंत और ग्रीष्म, जिसके अंदर आदान काल आता है, ओके। और विसर्ग काल जो होता है वो वर्षा, शरद और हेमंत ऋतु जो होती है वो आती है। अब बात करें विसर्ग, जो विसर्ग काल होता है उसमें सर्वश्रेष्ठ बल किसमें होता है, हेमंत ऋतु में। तो ये चीज़ पता होनी है। बाकी ज़्यादा इतना जो जितना बता रखा है उतना काफ़ी है ना। अब बात करते हैं आदान काल की। आदान काल में मैंने तेरे को तुम्हें बता ही दिया पहले कि शिशिर, वसंत और ग्रीष्म इन तीन ऋतुओं को मिलाकर उत्तरायण कहा जाता है। इस काल में प्राणियों का जो बल होता है वो हमेशा घटता रहता है, तो इसलिए इसको आदान काल बोला है। इस काल के मार्ग में स्वभाव के कारण सूर्य उत्तर दिशा की ओर होता है, तो उत्तर दिशा की ओर होने के कारण वो उत्तर दिशा की ओर गमन करेगा, जिसके कारण से सूर्य कैसा होगा, गर्म होगा, हवाएं रुक्ष होगी, गर्म होगी, तो पृथ्वी ठंडल होने के कारण क्षीण करती कर देती है। तो उसके बाद उन्होंने लिखा है रुक्ष गुण वाले तिक्त कसाय कटु रस की क्रमशः वृद्धि होती है। अग्निगुण की प्रधानता के कारण इस काल में अग्नि काल भी बोला जाता है। दूसरा अपन ने पढ़ा था विसर्ग काल। विसर्ग काल में क्या पढ़ा था अपन ने, तीन ऋतु होती है वापस वही वर्षा, शरद और हेमंत, दक्षिणायन होता है। ये भी चीज़ पता होनी है ना भाई। इस काल में प्राणियों का जो बल होता है वो हमेशा बढ़ता रहे, ठीक है। बल प्रदान करने के लिए उसको विसर्ग काल भी बोला है। इस काल में सूर्य के मार्ग में स्वभाव के कारण सूर्य जो होता है दक्षिण दिशा में गमन करता है, और इसमें जो होता है धूप थोड़ी, जिसे बोलते हैं हिंदी में तावड़ा, धूप थोड़ी कम हो जाया करे। और इसके बाद अपन और चीज़ें देखें कि इस काल में वर्षा और ठंडी हवा ज़्यादा चलने के कारण पृथ्वी का जो तापमान होता है वो शांत होता है, ठीक है भाई। और इसमें स्निग्ध गुण होने के कारण अम्ल, लवण और मधुर रस की हमेशा इंक्रीज होते हैं, सौम्य गुण होता है इसमें। अब एक इम्पोर्टेंट चीज़ है, ठीक है, ये चीज़ तीनों जो लिख रखा है, हेमंत और शिशिर ऋतु में प्राणियों का बल उत्तम होता है, वर्षा और ग्रीष्म ऋतु में प्राणियों का बल जो होता है वो हीन होता है, और शरद और वसंत ऋतुओं में प्राणियों का बल मीडियम होता है। सबसे पहले बात इंपॉर्टेंट बात करेंगे, टेन मार्क्स में क्वेश्चन आता है हेमंत ऋतु के बारे में, जिसके हेमंत ऋतु को डिस्क्राइब करो, बड़ा सा क्वेश्चन आता है। तो कौन से कहाँ से तुम्हें स्टार्ट करना है ये सिर्फ देख लो, है ना भाई। हेमंत ऋतु को शीतलता के कारण बलवान पुरुषों के शरीर की ऊष्मा रोम कूपों के बंद हो जाने के कारण शरीर की ऊष्मा अंदर ही रह जाती है और रुक करके जठराग्नि को बढ़ा देती है, जिस कारण से यदि कम आहार का सेवन किया गया हो तो भूख ज़्यादा लगती है, क्योंकि जठराग्नि बढ़ गई अंदर ही, इस कारण से। और हेमंत ऋतु में मधुर अम्ल लवण रस वाले आहार का सेवन करना बहुत ज़रूरी है, जो है ना भारी भारी वाले, गुरु वाले। हेमंत ऋतु के अंदर रातों में क्या होता है कि नाइट जो होती है वो बड़ी होती है हेमंत ऋतु में, जिसके कारण दिन छोटा होता है। दिन छोटा होगा तो रात में ज़्यादा भूख लगेगी, तो मॉर्निंग में उठते ही आपको भूख लगती होगी, ये बात बता रखी है, ठीक है। इसके बाद और लिखा है, अपन आगे पढ़ते हैं कि इस ऋतु में वात नाशक तेलों से अभ्यंग करना चाहिए। जो वात को नाश करते हैं ना, उस चीज़ों का मालिश करनी चाहिए बॉडी पे। अभ्यंग हमने कल पढ़ा ही है सेकेंड चैप्टर में। तिल पर जो तेल होता है, तिल का तेल, उसका धारण करना चाहिए। और बस इतना ही काफ़ी, ये सब फालतू की चीज़ें ना पढ़ना भाई। स्नान करने के बाद केसर, कस्तूरी आदि सुगंधित द्रव्यों का लेप लगाना चाहिए, अगरू आदि से धूपन करना चाहिए। इसने युक्त मांस रस गुड़ से बनी हुई जो मदिरा होती है उसका लिमिटेड यूज़ करना है, ठीक है। ऐसा नहीं मदिरा का बॉस ने बोला अनलिमिटेड पिए जा रहे हो सर्दियों में। शीतकाल से बचने के लिए गर्म पानी का प्रयोग करना चाहिए। कंबल है, रेशमी कपड़ों का भी तुम्हें धारण करना चाहिए। सूर्य की किरणों से युक्त पूर्वक सेवन करना चाहिए और स्वेदन गर्म तथा पादुका ग्रहण करना चाहिए, चप्पल पहननी चाहिए, पादुका का मतलब। इसके अलावा स्थूल और पुष्ट और स्तन और सोने वाली स्त्रियों जो यवन और सुरा के मध के मदयुक्त हो या तो धूपन तथा कुमकुम के लेप से उष्ण अंगों का लेप करना चाहिए, है ना भाई। ये सब चीज़ों का अगर उसे तप्त घर में गर्भ, मतलब ये ये कुल मिलाकर ये चीज़ इसने ये बात बोली है कि जो अग्नि होती है जलाकर उसके आसपास में बैठना चाहिए व्यक्ति को, ठीक है भाई, ताकि गर्मी महसूस हो।
उसके बाद बात करते हैं अपन शिशिर ऋतुओं की। जो शिशिर RITUCHARYA है, हेमंत ऋतु में कई कई जो भी विधियाँ है शिशिर ऋतु में भी करना चाहिए। इस ऋतु में मेन बात यह है कि उष्ण ग्रह और वायु रहित स्थान में रहना चाहिए, ठीक है। इस ऋतु में शीत की मतलब सर्दी ज़्यादा होती है, इसमें आदान काल के कारण रुक्षता भी बढ़ती है। गर्म घर में रहना तुम्हें, जहाँ पर ठंडी हवा नहीं आती हो। वसंत ऋतु में अपन और पढ़ेंगे, शिशिर ऋतु में संचित जो भी कफ है वो वसंत ऋतु में सूर्य की किरणों से पिघलता है और अनेक प्रकार की कफज रोगों को उत्पन्न करता है। जठराग्नि को नष्ट कम कर देता है, जिसके कारण तुम्हारे खाना नहीं पचता है, आम दोष की उत्पत्ति हो जाती है। तो ये बात बोला। तीक्ष्ण वमन नस्य आदि क्रम लघु रुक्ष भोजन व्यायाम करना चाहिए। उबटन और पैरों में चप्पल ग्रहण करके और कप को जी मतलब हराना चाहिए। स्नान करके कपूर, चंदन और कुमकुम का लेप लगाना चाहिए। पुराने जौ, यव, शहद, जंगल प्राणियों के मांस को जो लोहे के सलाका में कूट करके पकाया गया वो उसको सेवन करना चाहिए, ठीक है। जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है वही नोट करो भाई, फालतू की चीज़ें ना पढ़ो। दक्षिण दिशा की वायु से नहीं, ये चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं, इतना तुम्हारे कौन लिखेगा। अब ये चीज़ इंपॉर्टेंट है भाई, ये क्वेश्चन देखा गुरु गुरु शीत दिवा स्वप्न वाला है ना, कि गुरु शीतल स्निग्ध अम्ल मधुर आहार को तथा दिवा स्वयं को त्याग देना चाहिए। अब बात करें गर्मियों की, है ना भाई, गर्मियों में क्या होता है, कौन सा दोष प्रकोपित होता है, बता देंगे सारा। कि गर्मियों के अंदर जो ग्रीष्म ऋतु होती है, इन क्वेश्चन आता तो नहीं है बट देख लेते हैं एक बार, कम आता है। कि ग्रीष्म ऋतु में सूर्य अपनी तीक्ष्ण किरणों से संसार में स्नेहांश का शोषण करता है। दिन प्रतिदिन श्लेष्मा जो है पानी वाला पार्ट वो कम होता है, क्योंकि उसमें जो एयर वाला पार्ट है वायु की वृद्धि होती है, इंक्रीज होती है। तो ऋतुओं में लवण, कटु और अम्ल रस प्रदान होता है। व्यायाम और सूर्य किरणों को त्याग देना चाहिए, मतलब धूप में नहीं बैठना चाहिए। ग्रीष्म ऋतु के अंदर मधुर, लघु, स्निग्ध, शीतल और द्रव्य युक्त आहार का मतलब लिक्विड वाला जो है ना तुम्हें, जैसे गन्ना का पानी है, ये सब जूस वगैरह पीना चाहिए जाता है ना। ठंडे पानी से स्नान करना चाहिए। शक्कर मिश्रित सत्तू का सेवन करना चाहिए। दारू नहीं पीना, मद्यपान नहीं करना चाहिए। यदि करना भी है तो कम मात्रा में और पानी के साथ मिलाकर पियो थोड़ा सा। और मोगरा और चंद्रमा के समान श्वेत थाली धान्य को, को भाग को जंगल मांस के साथ खाना चाहिए। पतले मांस रस को पीना चाहिए। तो वो ये सारी चीज़ें इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। सुगंधित पुष्पों और कपूर युक्त शीतल जल का पीना चाहिए। अब बात करें वर्षा ऋतु की। आदान काल के प्रभाव से दुर्बल हुए जो व्यक्ति है, जिसकी अग्नि जो है मंद हो गई है, तो प्रकुपित वात आदि दोषों को अग्नि और भी कैसे होगी धीमो धीमे हो जाएगी, दोष क्या प्रकोपित हो गया। तो वर्षा ऋतु में बादलों में जल होने से, तुषार युक्त शीतल वायु के चलने से, जो जठराग्नि मंद होने से और भूमि से उठी हुई वाष्प से आहार के अम्ल पाकी होने से, दूषित जल के सेवन से, काल के स्वभाव से वातादि दोष परस्पर एक दूसरे को दूषित कर देते हैं। तो मेन बात इसमें ये याद रखनी है, देखो छोड़ो सारी चीज़ें, कि वर्षा ऋतु के अंदर संशोधन के बाद निरुबस्ती का प्रयोग करना चाहिए। पुराना धान्य, छोंक व मांस, ये सारी चीज़ों का लिमिटेड यूज़ करना है ना भाई। इसमें बहुत सारे दे रखा है, फालतू की चीज़ें लिख रखी है, वो काम की नहीं। वर्षा ऋतु में वाहन से बाहर निकलना चाहिए। सुगंधित द्रव्यों को धारण करना चाहिए। धूपित वस्त्र धारण करने चाहिए, जो धूप में सुखा रखे हो, अच्छे सूखे हुए हो, उनको धारण करना चाहिए। वाष्प क्षेत्र और वर्षा की फुहार से रहित मकान के, जहाँ पे मतलब जो बरसात हो रही है उसका पानी नहीं आ रहे हो, उन सब चीज़ों से उनकी जो वहाँ पर तुम्हें रुकना चाहिए। नदी का जल है, सत्तू का गोल है, धूप सेवन है, दिन में सोना है, इन सब चीज़ों का त्याग करना चाहिए। बात करें शरद ऋतु की, इंपॉर्टेंट ऋतु है, क्वेश्चन आता ही आता है इसका कि बोला है कि वर्षा ऋतु में जो शीतकाल से सातवीं हुए शरीर में शरद ऋतु आने पर सूर्य की किरणों से अचानक संचित हुआ पित्त कैसा होता है, प्रकोपित हो जाएगा। अब इसमें तुम ये चीज़ नोट करना कि पित्त का जो संचित होता है वो कहाँ पर होता है, कौन सी ऋतु में होता है और प्रकोपित कहाँ में होता है, क्योंकि वर्षा ऋतु में पित्त का संचय होता है, सूर्य की किरणों से प्रकोपित हो जाता है। तो शरद ऋतु में जो भूख लगने पर तिक्त, मधुर और कसाय रस वाले का सेवन करना चाहिए। इसके अलावा जो शालिधान मूंग है, मिश्री है, आंवला है, परवल है, शहद है, जांगल मांस का सेवन करना चाहिए। अब क्वेश्चन आता है हंसोदक क्या होता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कोटेशन जिसको याद हो जाए वो पढ़ लेना भाई, लिख रखा है तप्तम वाला, ठीक है। कि दिन में सूर्य की किरणों से जहाँ पानी में जो किरणें पड़ती है उससे, और रात में चंद्रमा की किरणों से जो ठंडा हुआ पानी है, अगस्त तारे के उदय होने से निर्मित हुए निर्मल और स्वच्छ और मलनाशक जल को हम अंशोदक कहते हैं। इसकी क्वेश्चन आता है, ये वाइवा में पूछा जाता है व्हाट इज दिस अंशोदक, ओके। इसके बाद अपन देख रहे हैं ये जलन जल न तो सॉरी हाँ ये जल न तो अभिसंधि होता है और न ही रुक्ष होता है। अंशोदक वात कपनाशक होता है और पीने में अमृत के समान होता है, बहुत ज़रूरी है भाई। सूर्य और चंद्रमा को हंस शब्द से उच्चारित माना है। हंस एक पक्षी शुद्ध जल को ही पीता है, बुगला जिसे बोलते हैं। दोनों कारणों से इस जल को अंशोदक बोला है, ठीक है भाई।
रात्रि में प्रथम पर में चंदन और उसी एवं कपूर का तेल लगा के मोतियों की माला पहनकर सुंदर और श्वेत वस्त्र धारण कर चूने से पुती हुई मकान की छत पर बैठ करके चंद्रमा की किरणों का सेवन करना चाहिए। ये भी चीज़ और बोली है। अब संक्षिप्त RITUCHARYA की बात करें अपन लोग, है ना। हेमंत और शरद जो शिशिर, सॉरी, हेमंत और शिशिर ऋतु में मधुर अम्ल लवण रस का सेवन करना चाहिए। वसंत ऋतु में कटु तिक्त कसाय का करना चाहिए। ग्रीष्म ऋतु के अंदर मधुर रस का, गर्मियों में मीठी चीज़ें, और जब बरसात हो रही हो तो अम्ल और लवण रस का सेवन करना चाहिए। शरद ऋतु के अंदर मधुर तिक्त कसाय रस का सेवन करना चाहिए। ये तुम्हारा सारांश है। शरद और वसंत ऋतु में रुक्ष द्रव्यों का सेवन करना चाहिए। ग्रीष्म और शरद ऋतु में ठंडे द्रव्यों का सेवन करना चाहिए। ठीक है भाई। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बता देता हूँ कि वर्षा ऋतु में पित्त का शामक और अग्नि को बढ़ाने का काम करना चाहिए। ठीक है। अब होते हैं ऋतु संधि काल क्या होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछता है भाई कि ऋतु संधि काल क्या है। वाइवा में पूछे जाते हैं ये क्वेश्चन, है ना, कि वर्तमान ऋतु का जो अंतिम, और ये पीजी में भी पूछा है ना भाई, जो, जो ऋतु चल रही है उसका अंतिम सप्ताह और आने वाली जो ऋतु है उसका पहला सप्ताह, इस प्रकार कुल मिलाकर फोर्टीन डेज होते हैं, उसको ऋतु संधि काल कहते हैं। ठीक है। और इस ऋतु संधि काल में वर्तमान ऋतु RITUCHARYA का क्रम से परित्याग करते हुए आगामी ऋतु का पालन करना चाहिए। ठीक है भाई। और एक इम्पोर्टेंट एक और है, इसमें पढ़ लेते हैं। इसमें शरद और हेमंत ऋतु के मध्य में जो संधि काल होता है उसे लोक व्यवहार में शरद नवरात्रि के रूप से माना जाता है। और वसंत और ग्रीष्म ऋतु के मध्य में जो ऋतु काल होता है उसको लोक व्यवहार से बसंती नवरात्रि के रूप में माना जाता है। और सबसे ज़्यादा जो संक्रामक डिजीज़ होती है वो इन्हीं दो ऋतु का संधि में होती है। नवरात्रि पहले तो ये वाली नवरात्रि और सर्दी वाली दोनों में जो होती है, जितनी सारी बीमारी होती है वो इसी में होती है। नवरात्रि के अंदर नहीं होती, मतलब पहले होती है, ऋतुओं में होती है। नवरात्रि से कोई बीमारी नहीं होती है। और भाई अगर तुम्हें वीडियो अच्छा लगा हो या किसी चीज़ में तुम्हें दिक्कत हो भाई तो पूछ सकते हो। ऋतु संधि तुम्हारे यो RITUCHARYA यहीं तक थी। और थैंक यू गाइज। बाकी तुम है ना सपोर्ट करो अच्छे से अच्छा, तुम्हारे नेक्स्ट वीडियो भी जल्दी आएगा। ठीक है भाई, थैंक यू गाइज।